Hello students, welcome to Vidya Institute. Case study करेंगे class 10 based on surface area and volume. An antique box and its dimension excluding the stand is given below. ये बॉक्स है, इसके डायमेंशन दे रखी हैं, ये 14, 30 और ये हाइट होगी 10। ये इस शेप में है, ये गिवन है। तो consider the thickness of the box to be negligible. Box की थिकनेस को अगर हम नेग्लिजिबल समझ लें तो फर्स्ट पार्ट है क्वेश्चन का, how much velvet cloth will be needed to cover the cuboidal inner surface area. कितना वेलवेट लगेगा केवल क्यूबॉइडल वाले पोर्शन में अंदर की तरफ, ये पूछा गया है। तो फर्स्ट पार्ट का आंसर क्या होगा, एरिया ऑफ क्लॉथ। कितना क्लॉथ चाहिएगा हमें, चार दीवारों पे चाहिए, two H L plus B, और फिर बेस पे चाहिएगा, क्योंकि ऊपर से तो ये हमारा डोम से ढक जाएगा, तो यहाँ नीचे की तरफ लगाना होगा और चारों दीवारों पे लगाना पड़ेगा। तो हमारे पास सारी वैल्यूज हैं, पुट कर देते हैं। टू एच कितना है 10, एल कितना है 30 प्लस 14, इसको सॉल्व कर लेते हैं। 1300 सेंटीमीटर स्क्वायर, इतना एरिया वेलवेट का होगा जो उसके अंदर हमें लगाना। अब सेकंड पार्ट देखते हैं। How much gold coin of diameter 2 centimetre and thickness 0.5 centimetre will fill one upon seven of the volume of the dome of the jewellery box. कितने कॉइन रखे जा सकते हैं। अब कॉइन की शेप कैसी होगी, सिलेंड्रिकल शेप, जिसकी थिकनेस है 0.5, यानी ये हाइट हो गई, और रेडियस है 1। अब ऐसे कितने कॉइन रखे जाएँगे, one upon seven of the volume of the dome, यानी केवल ऊपर वाले से हिस्से का पूछा, डोम का पूछा है उसने, तो डोम जो है वो हमारा है हाफ सिलेंडर, तो इस हाफ सिलेंडर में कितने कॉइन रखे जाएँगे, तो उसके लिए हम डायरेक्ट लिख सकते हैं नंबर ऑफ कॉइन्स निकालने के लिए one upon seven Volume ऑफ डोम, ये लिखा हुआ है ना, जितना डोम का वॉल्यूम है उसका one upon seven upon volume of coin. तो वन अपॉन सेवन डोम के वॉल्यूम में हमारा हाफ सिलेंडर का फॉर्मूला लगेगा, half pi r square h. मैंने ऐसे कैपिटल एच और इसमें और कॉइन में पाई आर स्क्वायर एच, इस तरह से मैंने यहाँ पे लिख दिया है। तो पाई से पाई कैंसिल हो गया। अब कैलकुलेशन कर लेते हैं। टू नीचे आके फोर्टीन हो जाएगा और यहाँ पे आर की जगह कितना लेंगे, जो डोम वाला पोर्शन है उसका रेडियस सेवन है और हाइट कितनी होगी थर्टी, तो seven into seven into thirty और कॉइन में रेडियस है वन और हाइट है जीरो पॉइंट फाइव। ठीक है, तो अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, इसको टेन से डिवाइड कर लेंगे तो ऊपर आ गया सेवन इंटू थर्टी, बल्कि ये भी काट देते हैं, चलो फिफ्टीन, यानी ऊपर आ गया सेवन इंटू फिफ्टीन और नीचे कितना आ गया, टू को ऊपर मल्टीप्लाई कर देंगे टू हंड्रेड टेन, यानी इतने कॉइन्स जो है हमारे डोम वाले पोर्शन में रखे जा सकते हैं। तो ये क्वेश्चन था आसान बट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, उम्मीद है सभी को समझ में आ गया होगा। Thank you very much.